नमस्कार दोस्तों, क्लास एट महरा स्टेट बोर्ड मैथेमाटिक्स शाप्ट नमबर 6 फैक्टर आइजिशन आफ अलजेब्रिक एक्सप्रेशन्स उसमें प्रेक्टिस इट 6.1 का क्वेशन नमबर 5 शुरू है तो इसके पहले मैंने दो वीडियोज बनाए हैं प्रेक्टिस इट 6.1 के 4 कोशन तक तो मैं यहाँ पर अजुम करके चल रहा हूँ कि आपने वो वीडियोज देखे हैं वो कंसिडर करकर मैं अभी जो नेक्स्ट कोशन से वो अभी स्वाल कर रहा हूँ तो कुशन स्वाल करने से पहले आप सभी को अन्रोद है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक शेर करें बिल आइकान प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियोज जब भी अप्लोड हों तब आपको उनका नोटिपिकेशन मिल जाए तो हमें कॉंस्टन्ट वैल्यू और पी स्क्वेर का कोईफिशन बन इनका मिल्टिपिकेशन करना है मैनेस 35 इंटु वन मैनेस 35 मुल्टिपिकेशन और पी का कोईफिशन मैनेस 2 एडिशन एश सब्ट्रेक्शन आए ऐसे दो नमबर्स हमें find करना है तो यहाँ पे 35, 7, 5 जा 35, 7-5 तू आता है तो एक नमबर 7 और दूसरा हम 5 ले सकते हैं लेकिन multiplication का sign minus और इन दोनों की subtraction का भी sign minus subtraction का sign minus है तो greater number को sign हमें minus देना है तो minus into plus minus 7 into 5, 35 इनका multiplication आ गया और इन दोनों का subtraction मतलब minus 7 और 5 तो इन दोनों के हमें addition करने हो थे subtraction बहला हमने किया हो लेकिन इन दोनों के अगर हम addition करेंगे minus 7 plus 5 तो minus 7 plus 5 दोनों का अलग sign है तो 7 minus 5, 2 greater number का sign minus यहाँ पे आएगा अब हमें minus 2 P को split करना है minus 7 P plus 5 P तो यह होगा P square minus 7 P plus 5 P minus 35 अब इन दोनों में हमें common लेना है तो यहाँ पे common P square और P में से P common होगा P square से अगर हम P common लेंगे तो यहाँ पे P रहेगा minus P, P cancel minus 7 रहेगा plus common 5 और 35 को दोनों को 5 से डियाड होता है तो 5 हमने अगर common ले लिया यहाँ पे 5 common तो यहाँ पे 5 5 cancel, plus plus cancel तो plus ही रहेगा यहाँ पे P minus अब देखें minus से अगर हमने plus common ले लिया है तो यहाँ पे minus ही होगा यह minus को हमें plus ही डियाड करना है minus डियाड by plus minus ही होगा 5 7 जा 35 तो P minus 7, P minus 7 यह दो जो bracket हैं वो हमें common लेने हैं तो यहाँ पे P minus 7 bracket हमने common ले लिया तो यहाँ पे P रहेगा तो उसे हमें दूसरे bracket में P लिखना है अब इन दोनों से हमने यह bracket common ले लिया तो अब इन दोनों में से हमें P minus 7 यह bracket common लेना है तो यहाँ पे plus 5 रहेगा तो P plus 5, P minus 7 यह दो factors होगे next question है P square minus 7, P minus 44 तो minus 44 into 1 minus 44 multiplication आना चाहिए P का coefficient minus 7 minus 7 additional subtraction आने चाहिए तो हमें दोर जो नूम्बर्स मिलेंगे वो मिलेंगे 11 और 4 11 4 जा 44 11 minus 4 7 अब subtraction को negative sign है तो greater number को sign negative minus into plus minus 11 4 जा 44 11 minus 11 plus 4 minus 7 middle term को हम यहाँ पे split करेंगे P square minus 7 P को हमें लिकना है minus 11 P plus 4 P minus 44 अब इन दोनों में और इन दोनों में common तो P square minus 11 P में P common आएगा यहाँ पे number तो है नहीं इसलिए P square और P में P common P square को P से divide करेंगे तो यहाँ पे P रहेगा P P cancel minus 11 प्लस 4 P minus 44 तो प्लस 4 हमें common लेना है जिसे कि 4 से 44 का और 4 को divide होता है तो प्लस 4 cancel यहाँ पे P रहेगा minus divide by plus minus 4 वन्जा 4 P minus 11 हमें ब्रैकेट common लेना है तो यहाँ पे P plus 4 जो है वो ब्रैकेट में रहेगा यम square minus 23 यम प्लस 120 तो 120 into 1 multiplication 120 आना चाहिए addition and subtraction minus 23 आने चाहिए तो 120 के हमें प्राइम फेक्टर लेने है अगर समझो easily नहीं आ रहा है तो टोसे डियाड करेंगे तो 60 टोसे डियाड करेंगे तो 30 टोसे डियाड करेंगे तो 15 3, 5, 5, 1 अब इन में हमें दो ग्रूप बनाने है एक ग्रूप में जो नमबर हम लेंगे वो चोड़कर बाकी के सभी नमबर दूसरे ग्रूप में लेने है तो ऐसे हमें दो ग्रूप बनाने है सब्स हमने 2 इन्टू 2, 4 का एक ग्रूप ले लिया तो 5 इन्टू 3, 15 इन्टू 2 30 30 और 4 30 और 4 हम अगर लेंगे तो इनका एडिशन या सब्ट्रेक्शन 23 नहीं आएगा तो 3 इन्टू 5 इनका हम ग्रूप करेंगे और ये नमबर्स लेंगे 2 इन्टू 2, 4, 4 इन्टू 2, 8 और 3 इन्टू 5, 15 15 प्लस 8 23 तो 15 और 8 ये दो नमबर्स मिल सकते हैं अब इनकी एडिशन को सईन माइनस है तो इसका मतलब ये दो भी नमबर्स निगेटी होने चाहिए तब हम इन दोनों के एडिशन कर सकते हैं अगर सईन सेम है तो तो माइनस 15, माइनस 8, माइनस 23 सेम सईन एडिशन ग्रेटर नमबर का सईन मैनस इंटो मैनस प्लस 15 इंटो 8 120 तो मुल्टिप्लिकेशन 120 आ गया तो हमें मिडल टर्म को स्प्लिट करना है M स्क्वेर मैनस 15 M मैनस 8 M प्लस 120 अब इन दोनों में और इन दोनों में common M स्क्वेर और M में M common तो यहां पर M रहेगा माइनस यम कॉमन लेने के बाद 15 अब माइनस है तो माइनस कॉमन लेना है तर्ट टर्म के लिए हमें 8 से 120 को डिवाइड होता है तो हमें माइनस 8 कॉमन लेना है माइनस 8 माइनस कैंसल यहाँ पे यम रहेगा प्लस से माइनस कॉमन लेंगे तो माइनस 8 बन्जा 8 एट नेस्ट क्वेशन है यम स्क्वेर माइनस 25 यम प्लस 100 अब कॉंस्टेंट वैलियो 100 इन्टू 1 यम स्क्वेर का कोईपिशन 1 एन्टू 100 100 मुल्टिप्लिकेशन आना चाहिए और एडिशन या सब्ट्रेक्शन यम का कोईपिशन माइनस 25 तो जो दो नूम्बर से हैं वो है 20 और 5 25 जो 100 और इन दोनों के एडिशन करेंगे तो 25 लेकिन एडिशन को सैन माइनस है इन दोनों के एडिशन होनी चाहिए और सैन निगेटिव तो इसका मतलब दोनों के भी सैन निगेटिव होना चाहिए तो माइनस 20 माइनस 5 माइनस 25 को स्प्लिट करके लिखना है यम अब इन दोनों में और इन दोनों में common तो M square और 20 M में M common तो यहाँ पर 1 M रहेगा minus M common लेने के बाद 20 minus 5 तो यहाँ पर minus common 5 और 100 को 5 से divide होता है इसलिए 5 common तो minus 5 minus 5 cancel plus M plus divided by minus minus 20 100 divided by 5 20 5 2 से 10 0 5 0 से 0 M minus 20 M minus 20 तो M minus 20 common तो यहाँ पर रहेगा M minus 5 question number 9 15 345 multiplication 45 आना चाहिए X का coefficient plus 14 plus 14 addition है subtraction तो multiplication भी plus है और addition भी plus है तो दोनों का sign plus ही होगा तो 9 5 जा 45 9 plus 5 14 तो 9 और 5 हमें यहाँ पर दो numbers मिल गए तो 14 X को हमें split करना है 9 X plus 5 X में तो यहाँ पर होगा 3 X square 14 X को लिखना है plus 9 X plus 5 X plus 15 दोनों के addition करिए तो यही number आएगा अब इन दोनों में और इन दोनों में common 3 X square plus 9 X अब देखे 3 और 9 इन दोनों का highest common factor 3 होता है तो 3 को हमें common लेना है तो 3 X square और X में X को common लेना है तो 3 3 cancel X square से 1 X cancel 1 X रहे गया plus divide by plus plus 3 3 is a 9 X X cancel plus 5 और 15 में 5 common 5 5 cancel X रहे गा plus divide by plus plus 5 3 is a 15 तो X plus 3 X plus 3 तो यहाँ पर X plus 3 को common लेना है तो यहाँ पर रहे गा 3 X plus 5 इन दोनों का multiplication हम करेंगे तो minus 90 आएगा X का coefficient plus 1 तो plus 1 addition है subtraction और multiplication minus 90 आना चाहिए ऐसे दो numbers तो 90 के लिए हम 10 into 9 लेख सकते हैं और इन दोनों का subtraction करेंगे तो 1 आएगा लेकिन subtraction को sign positive है 10 और 9 तो जो greater number है उसको sign positive जो smaller है उसको negative plus into minus minus 10 into 9 90 अब इनके अगर हम addition करेंगे तो 10 plus into minus minus 10 minus 9 plus 1 greater number का sign plus 1 तो अब हमें X को split करना है plus 10 X minus 9 X तो यह होगा 2 X square plus 10 X minus 9 X minus 45 अब इन दोनों में और इन दोनों में common 2 X square और plus 10 X 2 और 10 में 2 common X square और X में X common तो 2 2 cancel, X square का 1 X cancel, 1 X रहाँ पर रहेगा plus 2 5 जा 10, X X cancel, minus negative है, third term तो negative common लेना है 9 और 45 दोनों को 9 से divide होता है, minus 9 minus 9 cancel तो plus X minus divide by minus plus, यह minus से हम minus common लेंगे तो sign change होगा negative जब भी हमें common लेना है तब sign change होगा, 9 5 जा 45 तो X plus 5, X plus 5, X plus 5 यह bracket हमें common लेना है, तो यहाँ पर रहेगा, 2 X minus 9 अब सिर्फ दो questions इस practice से रहे गया हैं, वो हम अगली वीडियो में short वीडियो होगा, 4-5 minute का, उसमें हम लेंगे, तो ठीक है, thank you दोस्तों